जय हिंद भाइयों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं आपके ही अपने चैनल Fantasy Zone में। तो भाइयों, अगर आप फैंटेसी प्लेयर हो तो कभी ना कभी captain और vice captain के लिए आपका ग्रैंड लीग मिस हुआ होगा। अगर आप फैंटेसी प्लेयर हो तो captain और vice captain को लेके कहीं ना कहीं आपके मन में कंफ्यूजन रहता ही है, कैसे सिलेक्ट करूं captain vice captain को, कौन आज का बेस्ट परफॉर्मर होने वाला है जो कि हमारा captain vice captain बनने वाला है। तो भाइयों, आज के इस वीडियो में सारा कंफ्यूजन को क्लियर करने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे भाइयों का कमेंट भी आ रहा था कि भाई एक captain vice captain के लिए एक वीडियो बना के दो ताकि हमारा भी ग्रैंड लीग मिस ना हो captain vice captain की वजह से। तो भाइयों, इस वीडियो में मैं कंप्लीटली आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप captain vice captain को एक चूज कर सकते हो mega grand league, grand league में, और साथ में किस तरह से आपको पता लगाना है कि कौन सा प्लेयर आज के match में बेस्ट परफॉर्म करने वाला है। बहुत सारे भाई तो ऐसे यूट्यूब में वीडियो बना के डाल देते हैं कि भाई ऐसे रोटेशन करो, रोटेशन करके आप captain vice captain सिलेक्ट करो, आप ग्रैंड लीग जीत जाओगे। लेकिन वो कभी नहीं बताता है कि कैसे पता करोगे कि कौन सा प्लेयर आज का बेस्ट परफॉर्मर होने वाला है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये कमेंटमेंट मेरी तरफ से है। आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको captain vice captain को लेके कहीं दूसरी वीडियो देखने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, नहीं मुझे भी captain vice captain को लेके दूसरा वीडियो भी बनाने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाला। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो भाई वीडियो को कहीं सेव करके रखिए, आराम से वीडियो को देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए गेम चेंजर साबित होने वाला है। और जो भी हमारा पुराना यूजर है, फैमिली मेम्बर है, उनको पता है कि Fantasy Zone में जो भी वीडियो अपलोड होता है वो काम का ही होता है। तो चलिए भाइयों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई फ्रेश वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। और टेलीग्राम में जुड़ना भी बहुत ज़रूरी है। जो भी ट्रिक्स वगैरह होता है, match prediction वीडियो होता है, फाइनल टीम होता है, जिस टीम से हम खेलते हैं, सब कुछ आपको हमारे टेलीग्राम पे फ्री में मिलता है। टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन और फास्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके आप सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हो। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं captain vice captain को कैसे सिलेक्ट करना है। वैसे तो captain vice captain choose करने का बहुत सारा लॉजिक है, बहुत सारा स्टडी करने के बाद सबसे बेस्ट तीन लॉजिक आपके सामने लाया हूँ आज। यहाँ पे लॉजिक, लॉजिक में यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरह से आपको captain vice captain को रोटेशन में डालना है, ठीक है। तीन लॉजिक ऐसे बताऊंगा, जबरदस्त लॉजिक। और साथ में सेकंड कैटेगरी में बताऊंगा कि कैसे आपको पता करना है कि कौन सा प्लेयर आज बेस्ट परफॉर्म करने वाला है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं और ख़त्म यहाँ पे करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे लॉजिक वन में आपको क्या करना है, जैसे कि हमारा टीम में ग्यारह प्लेयर का एक टीम होता है, है ना। ग्यारह प्लेयर में हमको दो प्लेयर जरूरी है captain और vice captain के लिए।
तो देखिए ग्रैंड लीग में कई भाई दो टीम के साथ जाते हैं तो कहीं एक टीम के साथ जाते हैं, तो कभी कभी कहीं कहीं मतलब दस बीस टीम के साथ भी जाते हैं। तो भाइयों इस लॉजिक नंबर वन में आपको क्या करना है, यहाँ पे नौ प्लेयर हमारा कंफर्म रहेगा, ठीक है, नौ प्लेयर हमारा कंफर्म रहेगा, मान के चल सकते हैं ये नौ प्लेयर हमारा कंफर्म है, ठीक है, कंफर्म प्लेयर ये नौ है। captain और vice captain के लिए हमारे हमारे लिए ये दो प्लेयर है, ठीक है। वैसे तो बाईस प्लेयर होते हैं, तो यहाँ पे हमने नौ प्लेयर को फिक्स्ड कर दिया है, बाकी सिर्फ दो प्लेयर बाकी है जो कि captain और vice captain का स्पॉट है, ठीक है। तो टीम नंबर वन में मान के चल सकते हो यहाँ पे ए एज ए एग्जांपल किसी प्लेयर भी हो सकता है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे एज ए और साथ में डी डी, ठीक है, ये दोनों को captain बनाया, कि ए को बनाया captain और vice captain बनाया डी को, टीम नंबर वन में, ठीक है, टीम नंबर वन में। अब क्या करना है, जब टीम नंबर टू क्रिएट होगा ये नौ प्लेयर सेम ही रहने वाला है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे चेंजेज होगा, जो captain vice captain बना है वो अगले टीम से ड्रॉप होने वाला है। जैसे कि ए और डी को हमने सिलेक्ट कर लिया तो डी और ए आने वाले टीम में ड्रॉप होने वाला है, तो यहाँ पे सी, ठीक है, और एफ captain vice captain का कॉन्टेंटर होने वाला है। ऐसे करने से क्या होगा कि अगर आपका बहुत सारे match में ऐसा हुआ है कि आपका captain और vice captain फ्लॉप जाने की वजह से आपका ग्रैंड लीग तो विन नहीं है, उल्टा लॉस हो गया, तो भाई वो नहीं होने वाला है। अगर captain और vice captain फ्लॉप जाता है तो किसी एक टीम को लेके जाएगा, बाकी सारे टीम मतलब बढ़िया परफॉर्म करेगा। अब ऐसे अब अगर आप captain vice captain को चेंज करते रहोगे तो कहीं ना कहीं तीन चार टीम में एक टीम आपको निकल जाएगा जिस टीम में आपका captain vice captain बढ़िया परफॉर्म किया है। तो ये है लॉजिक नंबर वन। तो यहाँ पे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लेना। अगर आपको ये वीडियो समझ में आ गया है तो आपको captain vice captain के लिए कोई कंफ्यूजन मन में नहीं रहेगा। तो चलिए लॉजिक नंबर टू की तरफ चलते हैं। यहाँ पे लॉजिक नंबर टू में करना क्या है, किसी दो प्लेयर को सेट करना है, किसी दो प्लेयर को सेट करना है। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या और ग्लेन मैक्सवेल, ठीक है, ग्लेन मैक्सवेल को हम फिक्स्ड कर लेते हैं। ये दो प्लेयर हमारा captain रहेगा और VC रहेगा, ठीक है। यहाँ पे नौ टीम बनाओ, दस टीम बनाओ, ग्यारह टीम बनाओ, बीस टीम बनाओ, captain vice captain same रहने वाला है। बाकी जो नौ स्पॉट है ना भाई, ये नौ स्पॉट में प्लेयर रोटेशन में रोटेशन में जाएगा। नौ नौ टीम में captain vice captain सेम रहेगा, सिर्फ और सिर्फ ये जो प्लेयर है वो रोटेट होगा।
तो इसमें होगा क्या, अगर आपका captain vice captain सही चल गया तो किसी प्लेयर के लिए आपका आपका ग्रैंड लीग मिस नहीं होगा। बहुत सारे match में ऐसा भी हुआ है कि captain vice captain सही हो गया, एक प्लेयर दो प्लेयर के वजह से आपका ग्रैंड लीग हुआ मिस। तो ऐसा यहाँ पे नहीं होने वाला है। जिस दिन, हाँ वो भी बात अलग है कि भाई ये थोड़ा रिस्की प्रोसेस है, यहाँ पे मतलब आपको captain vice captain तो हर दिन नहीं चलेगा, क्योंकि आपने दो ही प्लेयर के ऊपर टारगेट किया, तो वो दो प्लेयर मतलब ज़रूरी नहीं है कि आज सिलेक्ट किया कल ही चले, यहाँ पे थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन जिस दिन सक्सेस मिलेगा इस प्रोसेस में तगड़ा सक्सेस मिलने वाला है, ठीक है। और चलते हैं यहाँ पे तीसरे लॉजिक पे। देखिए तीसरे यहाँ पे जो भी लॉजिक बता रहा हूँ मैं आपको, ये जो दो प्लेयर सिलेक्ट होगा ना, ये कैसे सिलेक्ट करेंगे हम, मतलब कैसे पता करेंगे ये दो प्लेयर बेस्ट परफॉर्म करने वाला है, वो समझाएंगे नेक्स्ट स्टेप में, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर वॉच कीजिए। चलते हैं लॉजिक नंबर थ्री में। लॉजिक नंबर थ्री में करना क्या है, आपको इस match को ध्यान में रखते हुए आपको चूज करना है कि कम से कम चार प्लेयर को हम आपको चूज करना है कि कौन सबसे बेस्ट परफॉर्म दे सकता है। ऐसे करके यहाँ पे चार प्लेयर को सिलेक्ट करना है, जैसे कि डी ई एफ, ठीक है जी, ये चार प्लेयर को हमने सिलेक्ट किया। मान के चलते ये चार प्लेयर बेस्ट परफॉर्म करने वाला है इस match में, तो वो चार प्लेयर को ही हमको captain vice captain में रोटेशन डालना है, ठीक है, रोटेशन में डालना है। जैसे कि टीम नंबर वन में डी captain हो गया, ठीक है, ई को करेंगे VC, ठीक है, ई को करेंगे VC। अब टीम नंबर वन हो गया, ठीक है। चलते हैं टीम नंबर टू में। टीम नंबर टू में करना क्या है, डी का कैप्टनसी तो हो गया, साथ में यहाँ पे टीम नंबर टू में डी captain रहेगा, जी को बनाएंगे VC, ठीक है। टीम नंबर टू में डी captain और बी जी होगा VC, ठीक है। ये प्लेयर होगा, ये मैं अल्फाबेट से आपको समझा रहा हूँ एज एग्जांपल, ठीक है। तो साथ में यहाँ पे टीम नंबर थ्री में होगा डी captain रहेगा, एफ होगा VC, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे डी का काम हो गया, डी को हमने captain बना दिया तीनों टीमों में, ठीक है। अब चलते हैं एफ की तरफ। एफ को करेंगे captain टीम नंबर वन में, बाकी तीनों को एक एक करके VC करेंगे, ठीक है। ऐसे करके रोटेशन में डालना है captain और vice captain को, ताकि यहाँ पे जो भी मतलब परफॉर्म करे। ऐसा भी हुआ है, अगर यार captain को vice captain दिया होता और vice captain को captain दिया होता तो भी ग्रैंड लीग आ जाता। तो उस केस में ये प्रोसेस आपको बहुत काम आने वाला है, मिस नहीं होने वाला है ग्रैंड लीग। तो चलिए, सबसे बड़ा जो चैलेंज है, डिफिकल्ट चैलेंज है, सबसे बड़ा जो आपका मन में सवाल आ रहा है वो है कि भाई ये जो प्लेयर आपने दिखाया है, चार प्लेयर, दो प्लेयर, तीन प्लेयर, जो भी आपने दिखाया है, हमको पता कैसे करें, हम कैसे पता करें कि कौन बेस्ट परफॉर्म करने वाला है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है।
तो इसके लिए आपको यहाँ पे इस स्टेप में आना पड़ेगा। देखिए जनरली match जो होता है ना वो तीन कैटेगरी का match होता है, ठीक है। जैसे कि कैटेगरी वन में हमने रखा है स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक टीम, जैसे कि इंडिया वर्सेस हांगकांग हो गया, आयरलैंड हो गया, इस तरह का match होता है। स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक match होता है, ठीक है, वीक टीम के बीच match होता है। कैटेगरी टू में आपको देखने को मिल मिल जाता है वीक वर्सेस वीक, मतलब जैसे कि Hong Kong versus Ireland, Ireland versus Netherland, इस तरह का match होता रहता है, है ना। कैटेगरी थ्री में होता है क्या, स्ट्रॉन्ग वर्सेस स्ट्रॉन्ग, जैसे कि India Australia, Australia England, India और इंग्लैंड, ऐसे इस तरह का match होता रहता है। तो आपको अगर ऐसा match आपके सामने है जो कि स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक का होने वाला है, तो आपको उस केस में करना क्या है। देखिए सब कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक match में पिच रिपोर्ट जरूरी नहीं है। हाँ भाई मैं मान लिया टीम बनाने के लिए पिच रिपोर्ट जरूरी नहीं है, लेकिन captain vice captain बनाने के लिए पिच रिपोर्ट जरूरी है स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक match में भी, ठीक है। क्यों मैं बता रहा हूँ, आपको समझ में आ, आ जाएगा धीरे धीरे। देखिए यहाँ पे करना क्या है आपको, स्ट्रॉन्ग टीम अगर बॉलिंग कर रहा है, स्ट्रॉन्ग टीम अब अगर बॉलिंग कर रहा है तो सिंपल सी बात है, वीक टीम जो भी होगा वो अच्छा खासा स्कोर मतलब खड़ा नहीं कर पाएगा। तो बैटिंग जो भी आएगा, माने मान के चलिए 80, 90 या 100 100 रन के अंदर पूरे टीम वीक टीम का 10 विकेट जाने वाला है। तो स्ट्रॉन्ग टीम का जो भी बैट्समैन आएगा उनके पास वो अपॉर्चुनिटी नहीं रहेगा कि हाईएस्ट रन बनाने का, क्योंकि 100 रन ही बनाए हैं, आराम से चेज कर देगा। तो उस केस में captain vice captain जो है ना बैट्समैन से देना मतलब देने से बेहतर है बॉलिंग को देना, क्योंकि बॉलिंग को तो अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है, 10 विकेट चटकाने वाला है, यहाँ पे बैटिंग को तो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाला है। तो अगर वीक टीम पहले बैटिंग करता है, स्ट्रॉन्ग टीम पहले बॉलिंग कर रहा है, तो स्ट्रॉन्ग टीम का बॉलर को आप captain vice captain ठोको। अब बात आते हैं स्पिनर को करना है या फास्ट बॉलर को करना है, इसीलिए पिच रिपोर्ट बहुत ज़रूरी है। देखिए पिच रिपोर्ट अगर फास्ट बॉलर को सूट करता है तो स्ट्रॉन्ग टीम का जो फास्ट बॉलर होगा ना उनको आप captain और vice captain का कॉन्टेंटर चूज कीजिए। अगर स्ट्रॉन्ग टीम का यहाँ पे मानिए स्पिनर को सूट करता है पिच, तो स्ट्रॉन्ग टीम का जो भी स्पिनर होगा captain और vice captain आप चूज कीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। तो भाइयों यहाँ पे और एक क्वेश्चन मार्क है कि भाई अगर स्ट्रॉन्ग टीम बैटिंग कर रहा है तो हमको क्या करना है। स्ट्रॉन्ग टीम टीम अगर बैटिंग कर रहा है तो भाई आप बैटिंग सेक्शन से भी आप captain vice captain choose कर सकते हो, फिर भी बॉलिंग सेक्शन इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों? स्ट्रॉन्ग टीम टीम अगर बैटिंग कर रहा है फास्ट तो बढ़िया स्कोर करेगा भाई, तो ये यहाँ पे कोई संदेह नहीं है, ठीक है ना। तो बॉलिंग अपना विकेट लेके जाएगा, ठीक है ना, इसलिए बॉलिंग सेक्शन इंपॉर्टेंट रहेगा। और बैटिंग सेक्शन में आप कैप्टनशिप दे सकते हो, लेकिन फास्ट इनिंग्स में अगर बॉलिंग करे वीक टीम, जैसे नीदरलैंड बॉलिंग कर रहा है इंडिया के विरुद्ध खेलते हुए, तो बैटिंग कर रहा है नीदरलैंड, तो उसके इसमें इंडिया का बैट्समैन आपके लिए captain vice captain के लिए मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ठीक है। I hope भाइयों यहाँ तक आपको समझ में आ गया, ठीक है।
चलते हैं दूसरी कैटेगरी में, जो कि है वीक वर्सेस वीक टीम। देखिए भाई, इस तरह का जो match है ना, वहाँ पे बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि captain कौन होगा, vice captain कौन होगा, क्या रहेगा टीम कॉम्बिनेशन। मतलब जब टॉस होता है तो आप मतलब सोचते सोचते आपका टीम टाइम ख़त्म हो जाता है। देखिए एक कंसेप्ट को आपको, एक कंसेप्ट तो मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। वीक वर्सेस वीक match में विकेट ज़्यादा गिरता है भाई। आप यहाँ पे ध्यान से पाँच, दस, पंद्रह, बीस, चालीस जितना भी match है उठा के आप देख लो। हम स्टडी करने के बाद ये वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। वीक वर्सेस वीक match में विकेट बहुत ज़्यादा है, रन इतना हाई स्कोर नहीं होता है, लेकिन विकेट जरूर जाता है। इसीलिए वीक वर्सेस वीक टीम में आपके लिए बॉलिंग सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेगा captain और vice captain. और हाँ, एक बात बोलना भूल गया था यहाँ पे बीच में, सबसे इंपॉर्टेंट captain और vice captain का कॉन्टेंडर किसी भी टीम का वो रहेगा ऑलराउंडर। अगर हार्दिक पांड्या, ठीक है, ग्लेन मैक्सवेल बॉलिंग डालेगा चार ओवर टी ट्वेंटी में, या या साथ में बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर है, टॉप में है, तो आंख बंद करके आप captain vice captain choose करना है आपको, ठीक है, ये बात को ध्यान में रखना। तो इस इस प्रकार से इस यही प्रोसेस इस लॉजिक में कैटेगरी थ्री में आपको यूज़ करना है। अगर यहाँ पे वीक वर्सेस वीक टीम में आपको captain vice captain choose करना है तो आपको ध्यान में देना है, ध्यान में ये रखना है फर्स्ट इनिंग्स में कौन बॉलिंग कर रहा है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग्स में अगर बॉलिंग कर रहा है तो फर्स्ट इनिंग्स में बॉलर का थोड़ा एडवांटेज होता है कि डेथ ओवर कंफर्म रहता है, डेथ ओवर कंफर्म आने वाला है, ठीक है ना। तो इसीलिए फर्स्ट इनिंग्स का जो भी बॉलर है, डेथ बॉलर है या फिर ऑलराउंडर है जो कि चार ओवर बॉलिंग डाल रहा है, साथ में ओपनिंग वन डाउन या सेकंड डाउन बैटिंग आ रहा है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा captain vice captain. प्लेयर कोई भी हो सकता है भाई, ठीक है। आपको ये पता करना है बैटिंग ऑर्डर, और बैटिंग ऑर्डर कैसे पता करना है, आप सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना, आपको सब पता चल जाएगा भाई, हम सब अपडेट कर देते हैं, ठीक है। तो भाइयों ये रहा कैटेगरी टू। कैटेगरी थ्री में आपको देखने को मिल जाएगा strong versus strong team. Strong versus strong team में होता है क्या, यहाँ पे कभी कभी विकेट गिरता है, टेन विकेट दस विकेट गिर जाता है कभी कभी, ज़्यादातर टाइम पाँच विकेट छः विकेट में ही match खत्म हो जाता है। तो यहाँ पे अगर match पाँच या चार विकेट या छः विकेट में match खत्म हो जा रहा है तो यहाँ पे आप मतलब सिग्नल तो आपको मिल रहा है कि बॉलिंग इतना अच्छा विकेट नहीं ले पा रहा है, बैटिंग ठीक ठाक स्कोर कर रहा है, तो इसीलिए इस match में ऑलराउंडर साथ में बॉलिंग सॉरी बैट्समैन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा captain vice captain के लिए, खास करके ओपनर जो होगा और वन डाउन जो भी होगा। और एक मतलब जो डाउट है जो कि है सिलेक्शन परसेंटेज, ठीक है, चाहे दस परसेंट हो, ठीक है, चाहे टेन परसेंट हो, चाहे ट्वेंटी परसेंट हो, आपको वो ध्यान में रख, नहीं रखना है। ध्यान में ये रखना है कि ये जो हमने 10 प्लेयर चूज़ किया, 12 प्लेयर चूज़ किया, या फिर हमने लॉजिक के साथ जो वे बताया सारे वीडियो में कि ये प्लेयर आज जो बेस्ट परफॉर्म करने वाला है वही बनेगा हमारे captain और vice captain, ना कि 20% ना कि 10%। ये बात को ध्यान में रखना, जो बेस्ट परफॉर्म करेगा वही captain, सेकंड बेस्ट जो भी बनेगा वही vice captain रहने वाला है। ये बात को ध्यान में रखना, ऑलरेडी दो, दो तीन वीडियो में मैं बता चुका हूँ। तो स्ट्रॉन्ग वर्सेस स्ट्रॉन्ग टीम में इंपॉर्टेंट है यहाँ पे डेथ बॉलर। अगर फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग आए तो किसी टीम का, मानिए इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का match है, तो इंडिया ने बॉलिंग कर रहा है, इंडिया बॉलिंग कर रहा है, तो इंडिया का डेथ बॉल, डेथ ओवर का बॉलर और बैट्समैन और ऑलराउंडर तीनों सेक्शन इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। दो तरीके से जो पॉइंट आ रहा है, ऑलराउंडर सबसे इंपॉर्टेंट रहता है इस match में। तो I hope भाइयों क्लियरली आपको ये लॉजिक समझ में आ गया है। अगर लॉजिक में कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, तो सीधा आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट डाल देना। और वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर देना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम पर भी जरूर जुड़ जाए, जुड़ जाइएगा। तो भाइयों मिलते हैं अगले और एक ज़बरदस्त ट्रिक्स के साथ, तब तक के लिए खुद का ख्याल जरूर रखिएगा। जय हिंद।